नमिश्कार, मैं डॉक्टर हिमानी भाटिया, राज के सनातकोत्तर महाविध्याले बारा, हिंदी विभाग में कारे रत हूँ आज मैं आपको बिये प्रत्थम वर्ष के दृत्तिय प्रश्नि पत्र में जो की हमारी बुख है चित्र लेखा, जिसके लेखक हैं भगवती चरण वर्मा, उनकी कुछ महत्वपुन व्याख्या हैं, उनकी बारे में बताऊंगी सबसे पहली वेख्या हैं उनकी कि उसका दावा है कि उसने संसार की समस्त वासनाओं पर विजे पाली है संसार से उसको विरक्ती है और अपने मतानुसार उसने सुक को भी जान लिया है उसमें तेज है और प्रताब है उसमें शारिरिक बल है और आत्मिक बल है जैसा की लोगों का कहना है कि उसने ममत्व को वशी भूत कर लिया है कुमारगिरी यूवा है पर योवन और विराग ने मिलकर उसमें एक अलोकिक शक्ती उत्पन कर दी है संसार उसका साधन है और स्वर्ग उसका लक्षिय है हमारा ये जो प्रसंग है प्रस्तुत अवतरण भगवती चरण वर्मा द्वारा लिखित चित्र लेखा उपन्यास के आरम से उत्परत है इसमें महाप्रभु रतनामबर द्वारा अपने शिश्य विशाल देव को योगी कुमारगिरी के संबंद में जो कुछ बताया गया उसका वर्णन किया गया है अब हम इसकी व्याक्या देखेंगे पहली लाइन है अमारी उसका दावा है कि उसने संसार की समस्त वासनाओं पर विजे पाली है महाप्रभू रतनामबर ने विशाल देव से कहा कि योगी कुमारगिरी स्वेम को महान सादक मानता है बस अब के सामने दावा करता है कि उसने संसार की सभी वासनाओं एवं माया जन्न विक्रतियों पर विजे पाली है उसमें अलोकिक तेज है अदृत्तिय प्रताप है उसमें शारिरिक पल है और आत्मिक शक्ती भी है और अपने मता नुसार उसने सुख को भी जान लिया है जिसमें तेज प्रताप और शारिरिक पल और आत्मिक पल है जेसा की लोगों का कैना है सबी लोग इन विशेष्टाओं से कुमारगिरी को महानसंत परमयोगी एवं प्रह्मा ज्यानी मानते हैं लोगों का कैना है कि कुमारगिरी ने ममत्व को अथार्ट सांसरिक माया मुह के अपने तत्ववादी प्रभाव को वश्मे कर लिया है वह परतत्व के साथ थी ममत्व को जेच चुका है वह योगी कुमारगिरी अभी युवा हैं परन्तु योवन की उद्दाम शक्ति और सांसरिक अनासक्ति से संपन्न विराग्य से उसमें एक अलोकिक शक्ति आ गई है उस शक्ति के अविब्राव से वो परमात्मा का शाक्षा कार करने में लगा हूँ है संसार उसका साधन है और स्वर्ख उसका लक्ष वह परमत्त्व के साथ ही ममत्व को जीच चुका है वह योगी कुमारगिरी अभी युवा है जवान है परन्तु योवन के उद्दम शक्ति और सांसारिक अना सक्ति से संपन विराग्य से उसमें एक अलोकिक शक्ति आ गई है उसमें एक अलोकिक शक्ति आ गई है उस शक्ति के भाव से वह परमत्म का शक्षत कर रहा है इस प्रकार ये संसार उसका साधन है और स्वर्ग लोग के प्राप्ति उसका लक्ष है एक प्रकार से ये समस्त पुन्यों का पुन्ज है इसके विशेश चो पॉइंट से वो है कि महाप्रबूर अतनामबर द्वारा पाप को जानने के लिए अपने शिश विशाल देव को कुमारगिरी के पास रखते समय कहा कि वह पाप से मुक्त है अपने प्रताप से वह वासनाओं पर विज़े पा चुका है इस कथन से कुमारगिरी के चरित्र का प्रकाशन होता है इस व्याख्या की जो भाशा है वो तस्तम प्रधान सरल है शेली विनरत्मक है इसके बाद हम नेस्ट व्याख्या देखेंगे उसकी विशाल अट्टालिकाओं में भोग बिलास नाचा करते हैं रत्न जटित मदिरा के पात्रों में ही उसके जीवन का सारा सुख है वेभव और उल्लास की तरंगों में ये केली करता है इश्वर की उसके पास कमी नहीं है उसमें सौंदर रहे और उसके हरदे में संसार की समस्त वासनाओं का निवास है उसके द्वार पर मातंग जूमा करते हैं उसके भवन में सौंदर के मद से मतवाली नर्थकियों का नर्थ्य हुआ करता है इश्वर पर उसे विश्वास नहीं शायद उसने कभी इश्वर के विशे में सूचा तक नहीं है और स्वर्ग तथा नर्ख की उसे कोई चिंता नहीं आमोद और प्रमोद ही उसके जीवन का साधन है तथा लक्ष भी है प्रस्तूत अवतरण भगवती चरण वर्माद्वारा लिखित चित्र लेखा उपन्यास की आरंबिक भाग से लिया गया है यह भी महाप्रबू रतनामबर का कथन है कि वे अपने शिश्य श्वेतांग को पाप का पता लगाने के लिए पाटली पुत्र के सामन्त एवं भोगी प्रवर्ती के वेभव संपन बीज गुप्त के पास सेवक रूप में रखते हैं उसी अवसर पर विश्वेतांक को बीजगुप्त के संबंद में बताते हैं व्याख्या उसकी विशाल अट्टा लिकाओं में भोग बिलास नाचा करते हैं वो कह रहे हैं कि महाप्रभुरतनाबन ने श्वेतांक से कहा कि सामन्त वीजगुप्त परम्भोगी हैं ये शत्रिय सामन्त हैं तसा इसके पास वेभव विलास के लिए परियाप्त धन संप्रत्ती है रत्न जटित मदिरा के पात्रों में ही उसके जीवन का सारा सुख है उसके पास वेभव विलास के लिए परियाप्त धन संप्रत्ती हैं योवन से संपन्न होने से वीजगुप्त का जीवन इस समय मादत्ता मस्ती से भरा हुआ है उसकी विशाल अट्टा लिकाओं में भोग विलास के सारे सुख उपलब्द रहते हैं और वह रत्न जटित मदिरा के पात्रों में ही कहने का तात पर यह है कि रत्नों से जड़े हुए पात्रों में जीवन का सारा सुख है अथार इस रत्नों से जड़े हुए पात्रों में शराब भर-भर कर वो पीता है जिसमें उसको आनन्द की अनुभूती होती है तथा उसे ही जीवन का वह परमसुख मानता है वेभव और उल्लास की तरंगों में वक्केली करता है वह वेभव और विलास की मस्ती में खूब योवन क्रिया करता है एश्वर कि उसके पास कोई कमी नहीं है बेजगुप्त युवा है उसका शरीर सुन्दर है सौंदर्य और योवन के साथ ही धन वेभव से संपन होने से वह संसार की समस्त वासनों में आ सकती रखता है उसके दर्वाजे पर हाती जुमते हैं उसके भवन में सौंदर्य के मद से मतवाली नर्द कियों का नर्द कि हुआ करता है कहने का मतलब यह है कि उसके भवन में सौंदर्य के नशे से मतवाली सौंदर्या नर्थ किया नर्थ करती हैं वह भोकवात पर पूरा विश्वास करता है शायत उसने कभी इश्वर के विशे में सोचा तक नहीं है और स्वर्ग तथा नरक की उसे कोई चिंता नहीं है अथार्थ इश्वर पर उसे विश्वास नहीं है संभवत उसने इश्वर के संबंद में कभी सोचा भी नहीं है अपने सुक्स, वेभव एवं भोग विलास में रमे रहने से उसे स्वर्ग और नरत की भी कोई चिंता नहीं है उसके जीवन में आमोद प्रमोद में मस्त रहना ही एक साधन है और उसका यही लक्ष है और यही साध्धे या जीवन का लक्ष भी है उसका इस प्रकार बीजगुप्त परंभोगी शत्री युवा है संसार में भोगी व्यक्ती के पास क्या-क्या साधन होते है किन-किन चीजों से वे अपनी भोग लिप्सा की पूर्ती करते है इसका सुन्दर वर्णन किया गया है इसमें बीजगुप्त की चारित्रिक विशिष्टाओं की वेंजना हुई है इस उपन्यास की जो भाषा है, इस वेक्या की जो भाषा है सरल, तस्सम, रधान, एवं भावनुकूल है शेलीज की विवरण वाली है, एवं व्यक्त्मक है आज हमने आपको बीफ अस्टियर की उचित्रलखा उपन्यास को शुरुवात करी है जिसके लेका के हमारे भगवती चरणवर्मा हम आपको दो-दो व्यक्षें रोज करवाके और उनसे संबन्दित जो प्रश्न है वो भी करवाएंगे इसका PDF बच्चों मैंने WhatsApp पे आप लोगों को सेंड कर दिया है आप सब वो भी देख ले और फिर भी अगर किसी बच्चे को कोई प्रॉब्रम होती है कोई समस्या उसके सामने आती है तो वो मुझे फॉन करके मुझे कॉल करके मुझे कुछ भी पूछ सकता है तो आज हमने सबसे पहले जो महतपुर वैख्या थी जिसमें महाप्रबुरत नामबर तुआरा अपने शिश्य को जो उबदिश दिये गये है कुमार योगी के बारे में जो बताया गया है हमने उसके बारे में आपको बताया है नैस्ट इसकी बारे में जो एक प्रश्ण है उसकी जानकरी हम आपको देगे धन्दे मुट